अब आपके तरब से सबसे ज़ादा पूछे जाने वाला सवाल and doubts Under 15,000 में कौन सा फोन लिया जाए? Choice है आपका दो एक तो भाई Samsung Galaxy M30 और दूसरा Redmi Note 7 Pro कौन सा फोन अच्छ रहेगा? चाहे आप Samsung lovers हो या नहीं हो चाहे वो Xiaomi lovers हो या नहीं हो तो basically आज आपका हर एक doubts and questions clear हो जाने वाला है क्योंकि इस वीडियो में basically इन दोनों फोन का Redmi Note 7 Pro और Galaxy M30 का side by side एक dedicated comparison करने वाला हूँ और देखते रहे यह वीडियो काफी अच्छ लगेगा आपको साथ में और एक बात भाई मेरे चैनल पे एक one of the best giveaway चल रहा है अब क्या करना होगा आपको वीडियो के अंत तक रहे है वीडियो के अंत में आपको सब कुछ information मिल जाएगा मेरा नामे शुमोन हाप देख रहे हो gadgets वाला दैट विंग सेड चलून कोर्बोन आट डेडी शुरू कोडी ता तडी different kind of people different kind of choices और किसी को चाहिए अच्छा camera किसी को चाहिए अच्छा performance वाला smartphone और किसी को चाहिए अच्छा battery किसी को चाहिए अच्छा display ये सब कुछ मद्यनरजा रखते हुए मेरा ये comparison है चलिए पहला जो comparison में start करूँगा वो price से अभी देखिए ये जो Redmi Note 7 Pro है इसका price 4GB और 64GB का start होता है अंडर 15,000 यानि 14,000 और ये जो Samsung Galaxy M30 है इसका 4GB और 64GB वाला valiant आपको मिल जाएगा अंडर 15,000 यानि लगबद 14,990 के आसपास अब Redmi Note 7 Pro एक हजर कम है वाई features थोड़ा से जादा है मेरा second comparison का point होगा वो होगा design and build quality अभी देखें आप भी जानते हों design और build quality में मैं तो आगे रखूंगा Redmi Note 7 Pro को क्योंकि यहाँ पे Redmi Note 7 Pro में आपको पीछे में glass body design मिलता है 2.5D का carb glass मिलता है साथ में यहाँ पे आपको corning oil or glass pipe का production मिलता है यह अलग बात है आपको side में Redmi Note 7 Pro में मिलता है plastic frame यारी polycarbonate पर कहीना कहीं यह Samsung Galaxy M30 से अच्छा है क्योंकि Samsung Galaxy M30 में आपको वही polycarbonate design मिलता है हाँ gradient colors तो आपको मिलता है light blue नीचे में dark blue और यहाँ पे Redmi Note 7 Pro में भी आपको gradient colors मिलता है पर कहीना कहीं जो glass का gradient colors आता है वो थोरा सा उभर के आता है बहुत यह अच्छा feel होता है glass को भाई हात में पकर के और यहाँ पे मैं और एक बात कहूंगा आपको यहाँ पे जो Samsung Galaxy M30 है पीछे में कोई भी glass production नहीं मिलता है तो मेरे सबसे camera alignment देखो या यहाँ पे flash के alignment देखो वो थोरा सा अलग लगता है जो हर एक smartphone आता है ना Xiaomi के तरब से उससे तो मैं यहाँ पे इस point के नजरिये से आगे रखोंगा Redmi Note 7 Pro को क्योंकि यहाँ पे आपको glass मिलता है Corning Gorilla Glass 5 का protection मिलता है पर इसका मतलब यह नहीं Samsung lovers के यह देखने में अच्छा नहीं है यह भी काफी खुपसरत लगता है अब आपका choice जो मिला third point होगा वो होगा display आप देखिए दोनों phone का display यहाँ पे तो आगे हैं Samsung Galaxy N30 अब ऐसा क्यों? क्योंकि आप देखिए Samsung Galaxy N30 में आपको 6.4 inches का full HD plus full view display मिलता है 2.5D का card glass मिलता है और उपर में use shape notch मिलता है और साथ में यहाँ पे जो अच्छा बात है super amulet display मिल रहा है इस बार इस price में बाई Samsung के तरफ से और यह display कही ना कहीं आपके दिल को छू जाएगा साथ में यहाँ पे जो Redmi Note 7 Pro है इसमें आपको 6.3 inches का display मिलता है साथ में उपर में आपको dot notch मिलता है 2.5D का card glass मिलता है और साथ में यहाँ पे आपको जो Corning Gorilla Glass 5 उसका protection मिलता है यहाँ पे थोड़ा सा पीछे है Samsung Galaxy M30 क्योंकि Samsung Galaxy M30 में आपको ऐसा ही Dragon Tail Glass का protection मिलता है यही कहूंगा Redmi Note 7 Pro थोड़ा सा आगे है protection के मामले में चाहें वो पीछे से चाहें वो आगे से पर हाँ display quality अगर आपको चाहिए Super AMOLED display चाहिए तो यहाँ पे Galaxy M30 अभी मेरा जो चौथा point यहाँ पे होगा वो RAM और ROM अभी दोनों ही phone में आपको देखने को मिलता है 4GB RAM और 64GB internal memory यानि ROM पर यहाँ पे Samsung Galaxy M30 आगे है क्योंकि आपको Samsung Galaxy M30 में dedicated microSD card slot मिलता है यहनि आप अटे टाइम दो सीम और एक microSD card का उप्योग कर पाओगे पर यह समभब नहीं है Redmi Note 7 Pro में पर मैं तो यही कहता हूँ आज के date में आज के तरिक में हर एक smartphone band को देना चाहिए Indians के लिए यह होना ही चाहिए एक dedicated microSD card slot यहाँ पे आपको 2 SIM या एक SIM एक microSD card को उप्योग करना है या तो आपको sacrifice करना है तो इसलिए मैं यहाँ पे आगर रखूँँगा Samsung Galaxy M30 को अब मेरा जो पाच्वा पॉइंट एक comparison का वो है इसका processor और performance phone जितना भी सुन्दर हो phone कितना भी अच्छा हो वाई processor यनि जो इसका धरकन होता है न processor वो अच्छा होना चाहिए यहाँ पे तो मैं आगर रखूँगा Redmi Note 7 Pro को क्योंकि Redmi Note 7 Pro में आपको Qualcomm Snapdragon का जो latest processor है जो 675 यह 11 nanometer फिन्फेट टेक्नलोजी पे है वो आपको यहाँ पे मिलता है Redmi Note 7 Pro में और यह एक octa-core processor है 2.0 GHz पर चलता है साथ में यहाँ पे Adreno 612 का GPU भी आपको मिलता है वही आपको Samsung Galaxy M30 में Xino 790 phone मिलता है यह एक octa-core processor है 14 nanometer फिन्फेट टेक्नलोजी पे है साथ में यहाँ पे जो आपको GPU मिलता है वो Mali G72 MP2 GPU आप भी जानते हों भाई यह कहूं या ना कहूं कही न कही Redmi Note 7 Pro पचर देता है यह जो Samsung Galaxy M30 इसको चाहिए वो आप PUBG खेलो या कोई high-end games HDR में खेलो या कोई भी HD graphics में तो आपको बहुत अच्छा लगेगा Redmi Note 7 Pro का performance कही न कहीं lack करता है Samsung Galaxy M30 अब यह हवा में मैं बात नहीं कर रहा हूं मैं दोनों ही phone को use क्या हूं पर हाँ थोड़ा सा पीछे जाता है Redmi Note 7 Pro क्योंकि आपको थोड़ा सा बाई Redmi Note 7 Pro वेट करणा है जाओ खरीद लो चलिए मिरा जो छेटा कारण है वो है इसका camera अब camera भी तो अच्छा होना चाहिए आजकल हर एक को एक DSLR नहीं चाहिए DSLR के जैसा picture चाहिए वो भी बहुत ही कम price में तो मैं यहाँ पे आगे रखूंगा दोनों ही phone को पर हाँ थोड़ा सा आगे है Redmi Note 7 Pro अब ऐसा क्यूँ? क्यूँके आप सोचोगे Samsung Galaxy M30 में तो 3 cameras है फिर भी यह पीछे है दोस्ट, है बाउस कारण है अब Redmi Note 7 Pro में आपको 48 megapixel का camera मिलता है पीछे में अब यह तो से pro remote पे ही काम करता है क्योंके इस बार Samsung ने अच्छा काम किया इस price range में आपको 3 cameras प्रोवाइट किया है एक तो आपको 13 megapixel का primary camera मिलेगा दूसरा जो 5 megapixel का आपको यहाँ पे wide angle lens मिलेगा और जो 5 megapixel का मिलेगा वो एक depth sensor Samsung Galaxy M20 में यह missing था depth sensor यहाँ पे आपको मिल जाएगा picture ने आ है मैंने दोनों ही phone का मुझे अच्छा लगा दोनों ही phone का performance कहीं ने कहीं low light में Redmi Note 7 Pro बाजी मार देता है Samsung Galaxy M30 को अभी यह जो font camera है front camera में भी आगे है Samsung Galaxy M30 क्यूं? क्यूंके यहाँ पे आपको 16 megapixel का camera देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको 13 megapixel का camera बिलता है अब ऐसा क्यूं? यह मुझे मालूम नहीं हुआ क्यूंके Redmi Note 5 Pro या Redmi Note 6 Pro दोनों ही के देखो आपको 20 प्लास 2 megapixel और 20 megapixel का camera बिलता है Redmi Note 5 Pro और Redmi Note 6 Pro में पर यहाँ पे 13 megapixel आपको निरास्त तो नहीं करेगा पर उतना भी details आप expect मत करो पर आपको जो Samsung Galaxy M30 है यह जो light focus आपको देता है न वो गजब का लगा मुझे पर फॉन्ट कैमरा में Samsung Galaxy M30 आगे है अब Redmi Note 7 Pro क्यों आगे है इसका कारण एक ही है इसमें आपको 4K video recording को option मिलता है इसमें आपको EIS मिलता है दोनों यह missing है Samsung Galaxy M30 में आप price रखे हो 15,000 और EIS और यह जो 4K video recording आज हर किसी को चाहिए यह अपने नहीं दिया अब चलिए battery अब battery में Samsung Galaxy M30 आगे है क्यूंकि इसमें आपको 5000 image का Mamton battery मिलता है वही आपे 4000 image मिलता है Redmi Note 7 Pro में इसका मतलब यह नहीं Redmi Note 7 Pro अच्छा perform नहीं करता है काफी अच्छा आपको battery backup देगा और processor ही भीक बहुत यह अच्छा है जो आपको अच्छा battery देने में सहयता करता है वही आपको Samsung Galaxy M30 भी निरास नहीं करेगा इससे थोड़ा सा ज़ाद आपको यह देगा तो आपका priority अगर है 5000 image वाला कोई smartphone तो यह लीजिए अभी USB type C दोनों ही phone में है Fast charging का option दोनों ही phone में है पर unfortunately आपको Redmi Note 7 Pro में नहीं मिलता है out of the box Fast charger वहीं आपको Samsung Galaxy M30 में आपको out of the box मिलता है एक fast charger अभी जो next मेरा point है वो है दोनों ही phone का कोई ना कोई extra features अब देखिए जो Redmi Note 7 Pro में आपको R Blaster देखने को मिलता है यहाँ पे missing है Samsung Galaxy M30 में और Samsung Galaxy M30 में आपको Dolby Digital Surround Sound मिलता है वो missing है Redmi Note 7 Pro में दोनों में ही आपको fingerprint sensor दिया गया है पर यह जो Samsung Galaxy M30 का fingerprint placement है न वो काफी नीरास किया मुझे क्योंकि यह थोड़ा सा उपर है थोड़ा सा अगर नीचे होता तो अच्छा होता दोनों में ही आपको face unlock का जो features वो मिल जाएगा कही ना कही Redmi Note 7 Pro में face unlock थोड़ा सा आगे है fingerprint sensor भी थोड़ा सा आगे है मैं आप बात करूँगा यहाँ पर sensors की सब sensors आपको मिलता है gravity sensor हो या gyroscope हर एक sensors आपको मिलता है दोनों इफोन में और हाँ यह जो दोनों फोन का speaker का sound quality है ना वो adequately loud है दोनों का यह above average है और मैंने dedicated Redmi Note 7 Pro के साथ Poco iPhone का एक sound quality test कर दिया है आप जाओ मेरे channel पे visit करो videos को और देखो अभी और एक बात इसका operating system Redmi Note 7 Pro में आपको मिलता है Android Pie वही आपको Samsung Galaxy M30 में still now मिलता है Oreo अभी इसमें आपको MIUI 10 देखने को मिलेगा और Samsung Galaxy M30 में आपको मिल जाएगा जो experience Y कही ना कहीं ये One UI से थोड़ा सा कम है पर सुनने में ये भी आ रहा है बहुत जल्द आपको update मिल जाएगा Samsung Galaxy M30 में Android Pie और One UI देखते हैं कब तक आएगा आपको मैं inform कर दूंगा तो ये था इन दोनों फोन का एक सुन्दर comparison आपको चैन करना है आपको decision लेना है आपके लिए कौन सबेस्ट है आप किस तरह का user हो मुरे लिए मैं आगे रखूंगा Redmi Note 7 Pro को उसके बाद Samsung Galaxy M30 को आठके लिए इतना ही ओ हाँ जो giveaway इस वीडियो के description पर आपको giveaway वाला लिंक मिल जाएगा जाएगा जाएए और क्लिक कीजिए जहाँ पे आपको मिलेगा पांच स्मार्टफोन और एक Bluetooth wireless speaker जो पांच स्मार्टफोन है उसमें से एक है Redmi Note 7 Pro दूसरा है जो ये चार्ज भी 64G वाला और ये Neptune Blue दूसरा है Redmi Note 7, Onyx Black 32G वाला, तिसरा है Poco F1, Red Color, Next Air Asus Gen4 Max Pro M1 चार्ज भी 64G, Max Pro M2 चार्ज भी 64G, Blue और Gold कलर का और Bluetooth speaker, क्या करना है आपको वीडियो को देख लिजे, सब कुछ आपको information मिल जाएगा तो आज के लिए इतना ही उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो जरू पसंद आया है और हाँ, सब्सक्राइब कर दीजे का मेरे चैनल को साथ में notification bell को जरू पूस केजिएगा इससे आपको हर एक वीडियो का information और notification मिल जाएगा धड़ेवाद